नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल financialvillage में। आज का टॉपिक है Atal Pension Scheme। तो चलिए शुरू करते हैं, जानते हैं कि ये स्कीम क्या है। एपीएस, पहले स्कीम के बारे में जानते हैं। What is APS? APS stand for Atal Pension Scheme. APS is a retirement scheme for all Indian citizens. ये हर भारतीय के लिए एक रिटायरमेंट स्कीम है। It was established by the government of India to provide guaranteed monthly pension to all Indians after the age of 60 years. ये जो स्कीम है ये दोस्तों गवर्नमेंट ऑफ इंडिया जो हमारा उसके द्वारा चलाई गई है, जो कि हर भारतीय के लिए एक पेंशन स्कीम है, जो कि उसकी 60 साल के बाद उसे मिलेंगे। अब देखते हैं कि who can open this account. तो दोस्तों इसके लिए जो एलिजिबिलिटी है वो देख लेते हैं। You should be an Indian citizens. इसके लिए आपको पहले भारतीय नागरिकता होनी आपके पास ज़रूरी है। You should have a saving bank account with bank और पोस्ट ऑफिस। इसके अलावा आपका एक सेविंग बैंक अकाउंट होना चाहिए, चाहे वो किसी बैंक में हो या फिर पोस्ट ऑफिस में हो। Your age should be between 18 years and 40 years. दोस्तों ये एक बहुत ही इम्पोर्टेंट इसके लिए एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है कि आपकी जो उम्र है वो 18 साल से ऊपर और 40 साल से कम, यानी कि 18 और 40 के बीच में ही होनी चाहिए, तभी आप ये पेंशन स्कीम का जो फ़ायदा है वो ले सकते हैं। अब देख, देख लेते हैं कि how many accounts can I open. At any time you can open only one account and it is unique throughout your life. आप एक समय में एक ही अकाउंट खुलवा सकते हैं इस स्कीम के लिए और वही एलिजिबल रहेगा। I am a member of E P F, N P S, P P F, can I join A P S? देखिए ये एक बहुत बड़ा सवाल है कि अगर आप पहले से ही E P F, N P S जो कि एक स्कीम है गवर्नमेंट की, या फिर P P F public provident fund, अगर आप वो पहले से ज्वाइन आपने कर रखा है तो क्या आप इसको खोल सकते हैं अटल पेंशन योजना को? Yes, you can join A P S. इस, इसके बावजूद भी आप जो अटल पेंशन योजना है उसको ज्वाइन कर सकते हैं। इसके बाद देखिए how much pension will you get. दोस्तों इसमें 5 ऑप्शन हैं आपके लिए। पहला है कि मंथली पेंशन एक हज़ार रुपये। अगर आपको एक हज़ार रुपये मंथली पेंशन चाहिए तो उसके लिए आपको जो डिपॉजिट अमाउंट है वो करना पड़ेगा। अगर आपको 2000 मंथली पेंशन चाहिए तो उसके लिए आपको डिपॉजिट अमाउंट ज़्यादा करना पड़ेगा। अगर आपको मंथली पेंशन 3000 चाहिए तो उसके लिए आपको जो डिपॉजिट अमाउंट है वो अलग करना पड़ेगा। अगर आपको 4000 चाहिए तो उसके लिए अलग से क्राइटेरिया है, 5000 चाहिए तो उसके लिए क्राइटेरिया है।
ये देख लेते हैं दोस्तों कि what if you die before sixty years of age. अगर आप नेशनल पेंशन स्कीम्स के साथ जुड़ते हो लेकिन अगर आपकी किसी कारणवश डेथ हो जाती है साठ साल से पहले, तो फिर क्या होता है, इस स्कीम के बारे में चलिए पढ़ते हैं। If you die before sixty years of age then your spouse can choose one of the following option, continue the account, close the account. उसके बाद अगर किसी जो भी एन पी एस अकाउंट खुलवाता है उसकी किसी कारण डेथ हो जाती है तो उसका जो स्पाउस है, स्पाउस का मतलब है दोस्तों कि उसका जो हस्बैंड है उसका या फिर वाइफ है, वो उसके पास ऑप्शन रहता है कि वो इसको दो, उसके पास दो ऑप्शन रहते हैं। पहला तो ये है कि उसको जो अकाउंट है वो कंटिन्यू रख सकता है, दूसरा ये है कि वो क्लोज कर सकता है। तो चलिए देखते हैं कि कंटिन्यू टू द अकाउंट. पहला जो पॉइंट है, for example if you die at the age of fifty years then your spouse can contribute in her name for the remaining ten years. अगर आप की किसी कारणवश डेथ हो जाती है तो आपका जो स्पाउस है वो उसको कंटिन्यू कर सकता है, उसका जो भी कंट्रीब्यूशन है वो डिपॉजिट कर सकता है। After that your spouse will receive the same guaranteed monthly pension till the end of his or her life. इसके बाद में स्कीम सेम तरह से काम करेगी, उसको जैसे ही आपका स्पाउस की जो उम्र है वो साठ साल हो जाएगी तो उसको पेंशन मिलनी शुरू हो जाएगी। जो दूसरा उसके पास ऑप्शन रहता है वो है close the account. Entire accumulated amount will be given to your spouse and the account will be closed. अगर आपका स्पाउस चाहता है कि उस अकाउंट को क्लोज कर दिया जाए तो जो भी आप, जो भी आपने जमा किया है अपने अकाउंट में वो सब आपके स्पाउस को मिल जाएगा। तो चलिए देखते हैं इसका मैच्योरिटी कैलकुलेटर कितना रहता है। इसमें आपकी योर एज, मान लो आपकी उम्र है अट्ठारह साल। इसके बाद में देखिए ये जो ऑप्शन है दोस्तों, you want to receive monthly pension, कि आप मंथली पेंशन कितना चाहते हो। जैसे अगर किस इसमें अगर आपको पाँच हज़ार रुपये जो मंथली पेंशन है वो चाहिए तो आपको कंट्रीब्यूशन देना होगा। इसमें है कि you will pay your contribution, कि आप जो अपना कंट्रीब्यूशन है वो मंथली पे करोगे, क्वार्टरली करोगे या फिर हाफ ईयरली करोगे। अगर हम इसमें मंथली डालते हैं तो चलिए कैलकुलेट करके देखते हैं कितना आता है। ये हमारा कैलकुलेटर हो गया दोस्तों। इसमें हमारा मंथली कंट्रीब्यूशन आया देखिए दो सौ दस रुपये। ये जो हमें कंट्रीब्यूशन पीरियड है ये हमारा बयालीस साल रहेगा, यानी कि अभी हमारे अठारह साल एज है, बयालीस के बाद हम साठ साल के हो जाएंगे। तो बयालीस साल तक हमें जो कंट्रीब्यूट करना पड़ेगा, टोटल कंट्रीब्यूशन, टोटल हमारा जो कंट्रीब्यूशन हुआ दोस्तों वो हुआ एक लाख पाँच हज़ार आठ सौ चालीस रुपये। और हमें साठ साल के बाद जो हमारा नॉमिनी होगा उसको हमें, उसको जो टोटल जो अमाउंट मिलेगा दोस्तों वो मिलेगा आठ लाख पचास हज़ार रुपये, जो कि एक बहुत ही बड़ा अमाउंट है।
चलिए अब इसके बारे में पढ़ लेते हैं। You need to pay Rs दो सौ दस every month till you reach retirement. इसको आपको हर महीने दो सौ दस रुपये पे करना पड़ेगा जब तक आप साठ साल के हो जाते हो। You will be paying a total of एक लाख पाँच हज़ार आठ सौ चालीस रुपये during the period of forty two years. आपको बयालीस साल में जो टोटल आपने जो कंट्रीब्यूट किया दोस्तों वो क्या एक लाख पाँच हज़ार आठ सौ चालीस रुपये। After retirement you will get guaranteed monthly pension of पाँच हज़ार till the end of your life. इसके बाद आपको एंड ऑफ द लाइफ तक पाँच हज़ार रुपये हर महीने आपको गारंटीड मंथली पेंशन मिलेगी। After that your spouse will get guaranteed monthly pension of, और आपकी मृत्यु के बाद आपके स्पाउस को पाँच हज़ार रुपये पेंशन मिलेगी जब तक वो जीवित रहेगा। After that your nominee will get guaranteed lump sum retirement wealth of आठ लाख पचास हज़ार रुपये। और अगर आपके स्पाउस की किसी कारण डेथ हो जाती है तो दोस्तों आपका जो नॉमिनी है उसको आठ लाख पचास हज़ार रुपये उसको रिटायरमेंट वेल्थ मिलेगा। तो ये एक बहुत ही बढ़िया स्कीम है दोस्तों। इसकी रिपोर्ट देख लेते हैं। ये देखिए, ये आपको अमाउंट कंट्रीब्यूट करना है जो कि एक साल में पच्चीस सौ बीस रुपये बनता है। ऐसे अमाउंट कंट्रीब्यूट करेंगे तो आपका टोटल जब आप साठ साल के हो जाएंगे तो आपको एक लाख पाँच हज़ार आठ सौ चालीस रुपये ही आपका कंट्रीब्यूशन हुआ। और इसका जो मैच्योरिटी है दोस्तों वो हम पहले बता चुके हैं कि इसमें आपको पाँच हज़ार रुपये हर महीने की पेंशन मिलेगी। और जो सबसे बड़ा फ़ायदा है वो ये है कि आफ्टर डेथ आपका जो स्पाउस है उसको भी पाँच हज़ार रुपये मिलेगी पेंशन जब तक वो जीवित रहेगा। और उसके बाद दोस्तों जो नॉमिनी है उसको गारंटीड साढ़े आठ लाख रुपये मिलेंगे। तो ये एक बहुत ही बढ़िया स्कीम है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की। जो भी भाई अट्ठारह साल से लेकर चालीस साल के बीच में है उसको ये स्कीम ज़रूर ओपन करवानी चाहिए, चाहे वो पुरुष हो या फिर स्त्री हो। धन्यवाद दोस्तों।